नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, यदि वास्तव में किसी पर विश्वास करना हो, यकीन करना हो, भरोसा करना हो तो परमात्मा पे करो, भरोसा परमात्मा पर रखो। और वही है परमात्मा जो हमारे हाथ से बेहतर को छीनकर बेहतरीन देने का समर्थ रखता है। और परमात्मा के नाम में बड़ी बरकत है, प्रभु के नाम में बहुत बहुत बरकत है। वो मेरा जो दाता है ना, वो मेरा जो मालिक है ना, वो मेरा ईश्वर, वो मेरा परमात्मा, वो मेरा भगवान, उस प्यारे प्रभु के नाम का जब सुमरण करोगे ना, वो सब कुछ देता है। जब हम परमात्मा के नाम का स्मरण करते, सुमरण करते, तब ये झूठ, ये बेईमानी, ये फरेब, ये सब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये हमारे आसपास भी नहीं फटकते हैं। इतनी ताकत है प्रभु के नाम सुमरण में। और नाम खुमारी नानका चढ़े सो उतरे नाहीं, उस नाम का भजन करो, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। ओम नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 19 अगस्त 2023 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। शुद्ध श्रावण शुक्ल पक्ष की तृतीया, विक्रम संवत 2080, भाद्रपद मास की 3 प्रवेश, शक 1945 श्रावण 28, तद अनुसार शनिवार 19 अगस्त 2023। सूर्यकालीन तिथि तृतीया है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो शाम दस बजकर उन्नीस मिनट, अगली तिथि चतुर्थी होगी। सूर्यकालीन योग सिद्धा योग है। योग का जो समाप्ति काल है शाम नौ बजकर उन्नीस मिनट, अगला योग साध्य होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है। करण का जो समाप्ति काल है वो सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी सूर्यदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है 20 अगस्त सुबह एक बजकर सैंतालीस मिनट पर है। आज चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। चंद्रदेव सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातकालीन लगन सिंह लगन, लगन में सूर्यदेव, चंद्रदेव और बुधदेव, मंगलदेव कन्या राशि में, बृहस्पति देव और राहु देव मेष राशि में, शुक्रदेव कर्क राशि में, शनिदेव कुंभ राशि में, केतु देव तुला राशि में, यह है ग्रहों का संचरण। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट, यानी अवधि बावन मिनट है। और ये बावन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें। और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। शुभ का चौगड़िया सुबह साढ़े सात बजे से लेकर सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक। लाभ का चौकड़िया दोपहर दो बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। अमृत का चौकड़िया दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो प्रातः नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक। राहु काल दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आपकी। यात्रा पश्चिम दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व अदरक चबाते हुए या-, यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय काल परिस्थितियों में बहुत परिवर्तन आया है और इस समय अति आधुनिक साधन है यात्राओं के। आप किसी भी दिशा में यात्रा करिएगा, मेरी ओर से कोई प्रतिबंध आपके ऊपर नहीं। हाँ, लेकिन आज के दिन जब आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकलें तो पहले सात कदम पश्चिम दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ ओम ह्रीम सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र का मानस जाप करते हुए राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमः नारायण। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 19 अगस्त आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 19 अगस्त आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताऊंगा ये वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। शनिवार दिन सूर्य उदय से ठीक 12 मिनट पहले बरगद का एक पत्ता तोड़ के ले आइए, जल गंगा जल से पवित्र कर ले। तत्पश्चात अपनी लंबाई के बराबर लाल रेशमी सूत का धागा नाप कर पत्ते पर रख दे। सवा किलो साबुत उड़द की ढेरी भरी धागे सहित ये पत्ता उसके ऊपर रख दे। ओम ह्रीम सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः, ओम ह्रीम सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। तत्पश्चात ये जो पत्ता है ना, धागे सहित बहते हुए पानी में प्रवाह कर दे या किसी सरोवर में प्रवाह कर दे। उड़द गौशाला में दान में दे दे। ये उपाय हर शनिवार को करें और साल भर करें, पूरा साल खुशियों से बीतेगा और करियर और कारोबार में उत्तम अवसर मिलेंगे। ओम नमो नारायण। अब मैं आपके राशिफल की बात करूंगा। ये जो राशिफल है वो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए भी। और सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव पांचवें भाव में संचरण करें और पांचवें भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। जिस तरह के घर योगायोग है, कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में एक उत्तम स्थिति रहेगी। मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। भागदौड़ है, उठापटक है, लेकिन मेहनत और परिश्रम की वजह से कार्य में सुधार होगा, धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। स्वजन और मित्रों से मधुर संबंध बनाए रखे तो सारा दिन खुशियों से बीतेगा। लेकिन फिर भी घरेलू और सामाजिक जिम्मेदारियों पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, बुजुर्गों की सलाह पर काम करना होगा और यात्रा में सावधानी बरतनी होगी। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, कैरियर और नौकरी में अच्छा प्रोत्साहन मिलेगा। बुजुर्गों के सहयोग से पारिवारिक समस्या का समाधान ढूंढने में समर्थ होंगे और संतान पक्ष भी आपका अच्छा रहेगा। और युवा हैं और शादीशुदा हैं तो जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, संतान सुख की संभावना नजर आ रही है। और आप लेखन में हैं, साहित्य में हैं, संगीत में हैं, एजुकेशन के क्षेत्र में हैं या उच्च शिक्षा में अध्ययनरत हैं तो अच्छा लाभ मिलेगा और आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। क्या करें, पारिवारिक कोई सामाजिक और धार्मिक कार्य हो तो परिवार से कंधा से कंधा मिलाकर खड़े रहें। क्या ना करें, व्यर्थ के विवादों को बढ़ावा ना दे। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मेष राशि वालों प्रातःकाल नित्य क्रम से निरोध स्नान उपरांत सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट पहले ओम शम गुणात्मने नमः इस मंत्र का जाप करने से पूरा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि, चौथे भाव में चंद्रदेव और चौथे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। सितारे की चाल प्रतिकूलता परेशानी का संकेत दे रही है। कार्य में बाधा उत्पन्न होगी। कामकाज कारोबार में अनावश्यक उठापटक और परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है और कारोबारी यात्राओं में समस्या है, हानि है। पारिवारिक संबंधों में मनमुटाव भी नजर आ रहा है। धन का अपव्यय है, मानसिक तनाव और स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। आज धन हानि की समस्या है, आवास संबंधी समस्या है, स्वजनों से आज सहयोग नहीं मिलेगा और वाहन प्रयोग में भी लापरवाही की तो नुकसान की संभावना है। क्या करें, अपनी जिम्मेदारियों के प्रति सचेत रहें। क्या ना करें, चिकित्सा के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम शम नील छत्राय नमः, ओम शम नील छत्राय नमः इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव और तीसरे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय शुभ और लाभदायक है। मनोकार्य संपन्न होंगे, कार्य में उन्नति होगी, देश विदेश से नए अनुबंध प्राप्त होंगे, धन लाभ होने से भौतिक सुख साधनों की प्राप्ति होगी, इच्छित कार्य बनेंगे और शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी।
किसी बड़े अधिकारी का अच्छा सहयोग मिलेगा। इससे कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अधिकारी के सहयोग से कार्य संपन्न होंगे, लाभ मिलेगा। कार्य सिद्धि से मनोबल ऊंचा रहेगा। आज भूमि और वाहन का सुख है और पारिवारिक सदस्यों के बीच में आपसी सुख और सहयोग और प्रसन्नता बनी रहेगी। क्या करें? महत्वपूर्ण व्यवसायिक वार्ता अपनों के साथ बैठकर संपन्न करें। क्या ना करें? कर्ज ना लें आज। शुभ नौ, शुभ रंग हरा, भाग्य आपकी पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम शम विरूपाक्षाय नमः। सूर्योदय से पहले इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले आज का बहुत सुंदर उपाय। संपूर्ण प्रयासों के बावजूद भी धन को लेकर तनाव है, धन की प्राप्ति नहीं हो रही है, मेहनत और परिश्रम का लाभ नहीं मिल रहा है, कारोबार में घाटा हो रहा है, कारोबार में आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है, तो किसी भी शनिवार के उपाय प्रारंभ करें और लगातार लगातार चालीस शनिवार करें। अपने पूजा स्थान में दक्षिण पश्चिम दिशा में शुद्ध आसन बिछाकर शाम का घी का दीपक जलाए और गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र के ग्यारह पाठ करें। इसके साथ साथ एक माला यानी एक सौ आठ बार ओम शम शनिश्चराय नमः, ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कलहे प्रिया कंटकी कलही चात तुरंगी महिषी अजा, ओम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप। जाप के उपरांत श्रद्धानुसार या सवा आठ किलो तेल में अपना मुंह देखकर ये तेल किसी भी शनि मंदिर में दान दे दे। ऐसा लगातार चालीस शनिवार कर देना। कारोबार संबंधी, नौकरी संबंधी कोई भी परेशानी है तो उससे छुटकारा मिले। यदि आपका सामर्थ्य सवा आठ किलो तेल लेने का नहीं है तो सामर्थ्य अनुसार तेल ले लेना। नारायण बात करते हैं कर्क राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव है और दूसरे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कि काम बनेगा, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा और कुटुंब आपके साथ खड़ा रहेगा। लेकिन आज अनचाहे मेहमानों की वजह से थोड़ी सी परेशानी, खर्चे में अधिकता है। यदि आपने घर के बुजुर्गों का सम्मान किया और उनकी बात मानी तो पूरा दिन खुशियों से बीतेगा और सफलता भी मिलेगी और धन की प्राप्ति होगी। और उनकी बात को नहीं माना तो कार्य स्थिति बिगड़ सकती, इस बात का ध्यान रखिएगा। विद्यार्थियों को पढ़ाई और कैरियर के क्षेत्र में युवा और विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष करना पड़ेगा। थोड़ी सी चिंताएं हैं, लापरवाही नहीं करिएगा। खर्चे से काबू में रखिएगा, खर्चा काबू में, कार्य क्षेत्र में नियंत्रण रखना बहुत जरूरी और पारिवारिक जिम्मेदारियों के प्रति जागरूक रहना बहुत जरूरी। क्या करें? आय और व्यय को संतुलन बनाकर चले। क्या ना करें? परिवार में कलह नहीं हो इसके लिए प्रयास करें। परिवार में कलह नहीं होना चाहिए। शुभ अंक छह, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। ओम शम नील वर्णाय नमः, इस मंत्र का जाप सूर्य उदय से पहले करने से कष्ट, परेशानी, दुखों से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करने समय अनुकूल है, लाभदायक। नए कार्य शुरू करने का अवसर मिलेगा, स्वजनों का सहयोग प्रसन्नता देगा। किसी मांगलिक कार्य वो धार्मिक कार्य करने का अवसर मिलेगा, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा, सामाजिक सरोकार अच्छा रहेगा, आर्थिक उन्नति और मान सम्मान बढ़ेगा। आप युवा है, विद्यार्थी है, कारोबार के क्षेत्र में भाग्योदय होगा, नौकरी में लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, परिश्रम का उचित फल मिलेगा, पुराने मित्रों से मिलन होगा और कारोबारी यात्रा सफल होगी और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर है। क्या करें? विचार की अनुकूलता बना के रखें, क्या ना करें, व्यर्थ में धन खर्च ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग सुनहरा, भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम शम विष्णु भक्ताय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। घर की स्थिति प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। वाणी पर संयम रखें, नैतिकता का दामन पकड़ के रखें और सरकार विरोधी, कानून विरोधी कार्य नहीं करे, परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। बनते हुए कार्य में रुकावट है, परेशानी है। व्यापार में लगाई गई, आज यदि व्यापार में कोई धन लगाएंगे तो डूब सकता है। धन के लेन देन में सतर्कता बरते, अन्यथा हानि होगी, स्वास्थ्य प्रभावित होगा और चिकित्सा पर खर्च है। युवा और विद्यार्थियों को विशेष सावधानी बरतनी पड़े, तथाकथित अपने आज आपको धोखा दे सकते हैं। कार्य में हानि है, रुके हुए धन की प्राप्ति नहीं होगी और पारिवारिक जीवन में कलह भी है। सावधानी से काम करें, संयम और धैर्य का परिचय दे। क्या करें? अपनों के साथ बैठे, अपनों की सुने और अपनों की सलाह से काम करें। क्या ना करें, स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि। ओम शम सर्वाभिष्ट प्रदाय नहीं नमः, इस मंत्र का जाप प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से पूर्व भगवान शनिदेव का ध्यान करते हुए एक सौ आठ बार या इससे अधिक माला का जाप करते तो कष्ट और परेशानी से मुक्ति मिलेगी। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। चंद्रदेव ग्यारहवें भाव में संचरण करें और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय शुभ है, मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। सामाजिक दायरा बढ़ेगा, सोशल सर्कल बहुत अच्छा रहेगा। राजनीति के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ प्रशासनिक व्यवस्था मजबूत होगी। बिगड़े हुए काम बनेंगे, रुका हुआ धन प्राप्त होगा। साहस और पराक्रम से हर क्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। सामाजिक मेलजोल बढ़ेगा, पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होगी और शुभ समाचार का संकेत नजर आ रहा है। युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा उत्तम है, अनुकूल है। स्वजनों का सहयोग मिलेगा, कार्य में सफलता, धन लाभ है, सुफलों की प्राप्ति है, कारोबारी यात्रा ठीक है, धर्म कर्म में आस्था प्रबल होगी। क्या करें? भाई बंधु और मित्रों की मदद करें, क्या ना करें, किसी के साथ भी धोखा करने का प्रयास ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। ओम शम नील लोहिताय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। बात करते हैं वृश्चिक राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण, ग्रह गोचर का जो संकेत है वो आपके लिए बड़ा अनुकूल है। जो व्यर्थ की प्रतिकूल परिस्थितियां हैं, जो कामकाज में संघर्ष है, बाधाएं हैं, परेशानी, उस संघर्ष, बाधाएं, परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। स्वभाव में विनम्रता रहेगी, मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। कार्य स्तर पर आपकी अपनी एक पकड़ होगी और कारोबार में और कामकाज में उत्तम अवसर के साथ साथ आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। कारोबारी यात्राएं लाभदायक रहेगी। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में युवा और विद्यार्थियों को उत्तम अवसर मिले। जॉब संबंधी मसले होंगे, नौकरी में प्रमोशन हो सकता है, मनोनुकूल स्थान हो सकता है और कामकाज में लगाया गया धन आज अच्छा लाभ देगा। क्या करें? कामकाज में, नौकरी में, व्यवसाय में, समाज में सलाह देना अच्छी बात है, लेकिन सलाह में स्वार्थ नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान दीजिएगा। क्या ना करें, व्यर्थ की बात विवाद में अपना समय नष्ट ना करें। शुभ रंग दो, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पास सत्तर परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। ओम शम अगोक्षाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं धनु राशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक होंगे, वाणी की अनुकूलता से अपने मित्रों और अपनों का सहयोग अच्छा रहेगा, बौद्धिक और शिक्षा के क्षेत्र में विकास होगा, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, पिता पक्ष बहुत मजबूत होगा, घर के बुजुर्गों की सलाह से कानूनी समस्याओं का समाधान मिलेगा। हाँ, अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत रहे, कर्म में शुद्धिकरण रखे तो आप और अच्छा फल मिलेगा। आप युवा है, विद्यार्थी है, आज माता पिता की बात माने, उनके साथ रहे, उनके अनुसार काम करेंगे तो आपको अधिक लाभ मिलेगा। क्या करें, थोड़ा सा खान पान को लेकर नियमित रहे। क्या ना करें, अपनी बात जबरदस्ती मनवाने का प्रयास न करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग स्लेटी, भाग्य आपके पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है धनुराशि वालों। ओम शम कुर्म अंगाय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं अब मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। बहुत से मित्रों ने कहा सब नौकरी में, कैरियर में बहुत परेशानी है, बहुत उठा पटके, बहुत कष्ट है, क्या करें? मित्रों, ये बहुत सुंदर उपाय है और ये उपाय इतना जबरदस्त है कि इसका लाभ मैंने कई बार देखा है, बहुत से लोगों को उसका लाभ मिला है। यदि आपको कैरियर, कारोबार, नौकरी में नेगेटिव थॉट रहते हैं और नौकरी में अनावश्यक परेशानी आती है, हमेशा द्वंद्व रहता है, लड़ाई झगड़ा कार्यस्थल पर रहता है, तो हर शनिवार को प्रदोष काल में सफेद कपड़े में आठ मुट्ठी काला नमक बांधकर पोटली बना दी। पोटली को रात में सोते समय अपने सिराने रखे। रविवार की सुबह सूर्य उदय से पूर्व एंटी क्लॉकवाइज अपने ऊपर से सात बार उतारे और बास बास बेसन में अपने हाथ में लेकर फ्लश आउट कर दीजिए। लगातार चालीस शनिवार करके देखिएगा, कैरियर हो चाहे नौकरी हो चाहे कामकाज हो चाहे कारोबार, परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। नमन बात करते हैं मकर राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव है और अष्टम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करे, सितारों चल प्रतिकूलता और परेशानी का संकेत दे। कामकाज, कारोबार, नौकरी में कष्ट है, संकट है, परेशानी है, विघ्न है, बाधा है। और विघ्न और बाधाओं के पीछे कारण कोई और नहीं, आपकी नासमझी है, आपकी जल्दबाजी है, संयम और धैर्य का कमी होने का कारण ही ये सब परेशानी। तो कार्यों में संयम रखे, धैर्य रखे, जल्दबाजी से कोई निर्णय नहीं लेगा और परिवार की सलाह माने। आज परेशानी है, धन हानि है, आपसी संबंधों में मनमुटाव की वजह से लोग उसका फायदा उठाएंगे, असंतुष्टि की वजह से बना बनाया काम बिगड़ जाएगा। इच्छाओं पर काबू रखे और मानसिक वेदनाओं को हावी नहीं होने दे। नक्षत्र गणना प्रतिकूलता का संकेत दे रही है। मित्र डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, सावधानी जरूरत है। फिर भी मैं इतना जरूर कहूंगा कि थोड़ा सा अनैतिक कार्यों से अपने आप को दूर रखें, मेहनत करें, परिश्रम करें, संघर्ष करें, क्योंकि थाली में प्रवेश कर कुछ नहीं मिलेगा। क्या करें, चिकित्सा के प्रति सावधान रहे, क्या ना करें, बिना सोचे समझे कारोबारी मामले में किसी की मध्यस्थता ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि, ओम शम नित्याय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि की। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर शुभ है, अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी, साहसिक कार्य में विशेष सफलता मिलेगी, स्वजनों के साथ कार्य में प्रोत्साहन मिलेगा, धन लाभ के साथ साथ मान सम्मान बढ़ेगा और अतिथि सत्कार का लाभ मिलेगा। सुविचारों का प्रवाह रहेगा। सामाजिक और पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में समर्थ रहेगा और मनोकामना जरूर पूरी होगी। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ कामकाज और नौकरी में भी सफलता मिलेगी। क्या करें, नई मित्रता और संपर्क सूत्र लाभ देंगे, इसे बढ़ाएं। क्या ना करें, साथियों की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत कुंभ राशि वालों। ओम सम नीलांजन निभाय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, ग्रह गोचर की सुविधा से नौकरी में उन्नति, मनोनुकूल स्थानांतरण, प्रमोशन की प्रबल संभावना, आवश्यक कार्य बनेंगे, प्रचुर मात्रा में मेहनत और परिश्रम का फल मिलेगा, धन लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे, सुख के साधन बढ़ेंगे, सामाजिक और धार्मिक कार्य करने का अवसर मिलेगा। आप युवा हैं, देश विदेश से आपके अच्छे संबंध बनेंगे। नक्षत्र गणना शुभ समाचारों का संकेत दे मनोनुकूल रोजगार के साधन प्राप्त होंगे, स्वजनों के सहयोग से व्यवसाय विस्तार का मौका भी मिलेगा। क्या करें, कैरियर में अपनों के साथ मिलकर मेहनत करें, लाभ मिलेगा। क्या ना करें, फिजूल के तर्क वितर्क में ना पड़े। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, ओम शम वज्र देहाय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। मित्रों साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, क्योंकि आंकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधान गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए।
और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।